सब्सक्राइब कीजी हमारी यूट्यूब चानल इंडियन देसी घी को और घी से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए रोजाना एक चमच देसी घी खाएं और सारी टिंशन फूल जाएं कोलिस्ट्रॉल, लो इम्म्यूनिटी, हेवफॉल, माईग्रेन, हार्ट प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर और कैंसर जैसी कई समस्याओं को आप घी खाकर खुद से दूर रख सकते हैं इस वीडियो को देखे और जानिए एक चमच खी कैसे आपकी काया कल्ब कर सकती हैं गाय का घी स्वादश्ट और सुगंदित होने के साथ साथ वजन नियंतरत करने, एनरजी के स्थर को बढ़ाने, मानसिक स्वास्त्य बिमारी को दूर करने और ट्वचा के लिए बहुत गुड़कारी माना चाता है बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो वजन बढ़ने के डर से घी का सेवन नहीं करते लेकिन अगर गाय के घी का सेवन नियं में त्रूप से किया जाए तो वजन तो नियंतरत रहता ही है साथ ही हर प्रकार की बिमारी से भी आप बचे रहते हैं कुलिस्ट्रॉल कम करे घी पर हुए शोत के अनुसार इससे रक्त और आतों में मौजूद कोलिस्ट्रॉल कम होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि घी से बालिरी लिपिट का स्त्राव बढ़ जाता है डेसी घी शरी में बैट कोलिस्ट्रॉल के लेवल को सही रखता है और अच्छे कोलिस्ट्रॉल को बढ़ाने में मदद करता है पाचन शक्ती बढ़ाए घी का स्मोकिंग पॉइंट डूसरे फैट की तुलना में बहुत सादा है यही वजह है कि खाना पकाते समय यह आसानी से नहीं चलता घी में स्थिर सेचुरेटेड बॉंड्स बहुत अधिक होते हैं जिससे फ्री रेडिकल्स निकलने के आशन का बहुत कम होती है घी की छोटी फाटी आसट की चेन को शरील बहुत जल्दी पचा लेता है जिससे आपकी पाचन शक्ती अच्छी रहती है दिल के लिए फायदिमन अब तक यही समझा जाता था कि देशी गी ही रोगों की सबसे बड़ी जड़ है लेकिन यह सच नहीं है यूँकि गाय का घी दिल समेथ कई बेमारियों को दूर करने में सहायक होता है दिल की नलियों में ब्लॉकेज होने पर गाय का घी एक लूब्रिकेंट की तरह काम कर सकता है जिस व्यक्ती को हाट अटाइक की तकलीफ है और चिकनाई खाने की मना ही है वो गाय का घी खा सकता है इससे दिल मजबूत होता है हलाकि आपको डॉक्टरों सिस्की राय ज़रूर लेनी चाहिए तवचा में निखार लाए गाय के घी में बहुत अधिक मात्रा में एंटी आक्सिडेंट पाए जाते हैं जो फ्री रेडिकल से लड़ते हैं और चेहरे की चमक को बढ़ करा रखते हैं साथ ये तवचा को मुलायम और नमी प्रदान करता है और तवचा को नरिश करने के साथ साथ ट्राइनस को भी कम करता है और तवचा की कांती बढ़ाता है आप देसी घी से रोज शेहरे की मसाज कर सकते हैं मेटबॉलिजम को सही रखे देसी घी शरीर में जमा फैट को गला कर विटमिन में बदलने का काम करता है इसमें चेन फैटी आसिट कम मात्रा में होता है जिससे आपका खाना जल्दी डाइजस्ट होता है और मेटबॉलिजम सही रहता है इसके इलावा खाने में देशी घी मिलाकर खाने से खाना जल्दी पच्चता है ये मेटबॉलिजम प्रक्रिया को बढ़ाता है वजन को नियंत्रित रखे देशी घी में CLA होता है जो मेटबॉलिजम को सही रखता है इसे वजन कंट्रोल में रहता है CLA इंसुलिन की मात्रा को कम करता है जिससे वजन बढ़ने और शुगर जैसी दिक्कते होने का खत्रा काम होता है इसके लावा ये हाइड्रोजेनी करंट से नहीं बनाया जाता है इसलिए देशी की खाने से शरीर में एक्स्ट्रा फैट बनने का सवाल ही प्रदा नहीं होता Immune सिस्टम मजबूत करे देशी घी में Vitamin K2 पाय जाता है जो Blood Cell में जमा Calcium को हटाने का काम करता है इससे Blood Circulation सही रहता है देशी घी Immune सिस्टम को मजबूत करने में मदद करता है जिससे Infection से और बीमारियों से लड़ने की ताकट मिलती है Cancer देशी घी में सुष्म जिवानू, Anti-Cancer और Anti-Viral जिससे तत्व मौजूद होते हैं जो कई बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं गाय के घी में Cancer से लड़ने की अच्चूक शमता होती है इसके सेवन से स्तन और आतों के खतरना Cancer से बचा जा सकता है गाय के घी न सर्फ Cancer को पैदा होने से रोकता है बलकि इस बीमारी के फैलने को भी रोकता है माईग्रेन माईग्रेन में आमतोर पर सिर के आदे हिस्से में दर्द होता है और सिरदर्द के वक्त मितली या उल्टी आ सकती है इस समस्या से बचने के लिए गाय का घी आपके मदद करता है दो बून गाय का देसी घी नाक में सुबह शाम डालने से माईग्रेन ठीक हो जाता है साथी गाय के घी को नाक में डालने से लर्ची खत्म होती है ना कि खुशकी दूर होती है और दिमाग भी तरो ताजा हो जाता है शुद घी से जुड़ी जानकारी के लिए और देसी घाय का शुद घी खरीदने के लिए वीडियो में दिये डिस्क्रिप्शन पर जरूर जाए उसमें दिये लिंक्स को क्लिक करें और शुद देसी घी प्राप करें सब्सक्राइब कीजी हमारी यूट्यूब चानल इंडियन देसी घी को और घी से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए